किसी ने बड़े कमाल की बात कही है, अगर आप चाहते हैं फैसला हो आपके पक्ष में तो भगवान को बैठाइए अपने मन के कक्ष में। मैं sonpari आप लोगों के लिए फिर से एक नई कहानी के साथ आई हूँ। तो ये कहानी है एक बिजनेसमैन की। वह सर्वगुण संपन्न था, उसके पास हर कुछ था, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। एक दिन वह अपने काम से शाम को घर लौटता है। जब लौट रहा होता है तो उसके सर में थोड़ा दर्द हो रहा होता है। उसकी पत्नी और उसके बच्चे नानी के यहाँ गए रहते वह घर में अकेला होता है। दवाई ढूंढता है पर उसे दवाई नहीं मिलता है। फिर वह सोचता है कि चलो बाहर जाके मेडिकल से दवाई ले के आता हूँ। जैसे ही बाहर निकलता है वह देखता है बहुत तेज़ बारिश हो रही होती है तो एक रिक्शे वाले को आवाज़ लगाता है। वह रिक्शा वाला पास के ही मंदिर प्रांगण में रहता था, जो वो वहीं रहकर अपना रोजी रोटी चलाता था, रिक्शा चलाता था और किसी तरह अपना जीवन यापन कर रहा होता है। रिक्शे वाले को बुलाता है और कहता है कि मुझे पास के मेडिकल में जाना है, क्या तुम मुझे ले चलोगे? रिक्शा वाला कहता है, ठीक है, ले चलूँगा, पचास रुपये लगेंगे। वह बैठ जाता है रिक्शा में। जैसे ही वह बैठता है, रिक्शा वाला बताता है कि मेरी तबीयत भी दो तीन दिन से ठीक नहीं है, बार बार बुखार आ रहा है, लेकिन सवारी नहीं मिलने के कारण मैं दवा भी नहीं ले पा रहा हूँ। मैं हर दिन भगवान से कहता हूँ कि काश भगवान मुझे आज सवारी मिल जाए ताकि मैं दवा ले आऊँ। वह ये बिजनेसमैन उसकी बातों को सुनकर गंभीर सोच में पड़ जाता है। उसके बाद वह मेडिकल पे पहुँचता है और दवाई लेता है, खुद के लिए भी दवाई पैक करवाता है और उस रिक्शे वाले के लिए भी दवाई पैक कराता है। फिर वह बगल में रेस्टोरेंट में जाता है, सोचता है खाना भी पैक करवा लेता हूँ क्योंकि खाना बनाने की तो हिम्मत मुझमें बची नहीं है। वह खाना भी पैक करा लेता है, छोला भटूरा खुद के लिए भी पैक कराता है और उस रिक्शे वाले के लिए भी पैक कराता है। और फिर जाके वह रिक्शा में बैठ जाता है और अपने घर पहुँच जाता है। जैसे ही वह घर पहुँचता है रिक्शे वाले को कहता है, ये लो तुम्हारी दवाई की पुड़िया, उसको सुबह शाम दोनों टाइम एक एक गोली ले लेना, तीन दिन का दवा है, तुम ठीक हो जाओगे। फिर एक खाने की थैली उसके हाथ में देता है, बोलता है, ये लो तुम्हारे लिए छोला भटूरा लाया हूँ, ये भी खा लेना। वह रिक्शा वाला देख कर मन ही मन मुस्कुरा रहा होता है। तो वो कहता है कि तुम क्यों मुस्कुरा रहे हो? तो वो कहता है, साहब मैं हर दिन भगवान से कहता था कि भगवान कोई ऐसा सवारी दे दो जो हमारी मदद भी कर सके और थोड़ा सा हमारा जीवन यापन भी चल सके सही से। और मुझे महीनों से छोला भटूरा खाने का मन कर रहा था, लेकिन मैं खा नहीं पा रहा था। आज आपने वो छोला भटूरा भी मेरे लिए ला दिया। सब भगवान की महिमा है, कहता है। वह बिजनेसमैन उसे सौ रुपये की नोट देता है, कहता है, तुम इसे भी रख लो। बिजनेसमैन अपने घर आ जाता है और मन ही मन सोचता है कि सच में भगवान हमको एक ज़रिया बनाकर उसकी मदद करने के लिए भेजा था। भगवान खुद नहीं आ सकते हैं, लेकिन हमको ज़रिया बनाकर उसके पास भेज दिया। आखिर मैंने उस होटल के मेन्यू में हज़ार खाने के आइटम थे, इडली, डोसा, लेकिन मैंने छोला भटूरा ही क्यों लिया? या सच में भगवान के लिए मैं एक ज़रिया हूँ भगवान का एक श्रोता बनकर मैं उसके पास गया था। तो आप लोग भी ज़रूर सोचिएगा कि भगवान भी सच में हमारी मदद करता है या नहीं। तो अंत में हम यही कहेंगे, ऊपर वाले के आशीर्वाद के साथ, खुद की मेहनत के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा जिसे इतिहास बन जाए। धन्यवाद।